खाद्य संसाधन पशु के ATI laghu uttariy prashn क्रमांक पहला, किसी दो श्रमिक पशुओं के नाम लिखें। ऐसे पशु जो श्रम के कार्य में उपयोग किए जाते हैं, तो हमें नाम बताना है। तो कौन से? पहला हो गया बैल, दूसरा ऊँट। दूसरा, किन्हीं दो दूध उत्पादक पशुओं के नाम लिखें, ऐसे पशु जिससे हमें दूध की प्राप्ति होती है। तो इसका आंसर होगा गाय और भैंस। इसके बाद तीसरा, जंतु भोजन उत्पादों के नाम लिखें। ठीक है, ऐसे भोजन जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे दूध हो गया, मांस हो गया, अंडा हो गया। तो आपको लिखना है दूध, मांस तथा अंडा प्रमुख जंतु भोजन। चौथा देखिए, हरा चारा की प्रमुख किस्में कौन-कौन से हैं, तो हमें बताना है। तो देखिए, हरे चारे में पहला किस्म है आपका नेपियर या हाथी घास कहा जाता है, दूसरा है गिनी घास और तीसरा है रोडस घास और चौथा है सूडान घास। पांचवा प्रश्न देखिए, कुक्कुटों के विभिन्न आहारों के नाम हमें लिखना है। कुक्कुटों में मुर्गी, बतख, टर्की तथा हंस, ये सारे जीव आते हैं, तो इनके कौन-कौन से आहार होते हैं वो बताना है। करना है विभिन्न प्रकार के महीन दले हुए अनाज जैसे चावल, चावल की भूसी, गेहूं चोकर, ठीक है, मक्का, बजरा, मूंगफली की खल्ली इत्यादि इनकी खुराक इनकी कुक्कुटों की। ठीक है, ये हो गया इनके आहार। देखिए, एक अच्छे पशु आवास की दो विशेषताएं हमें लिखनी है, तो हम ऐसे लिखेंगे, अच्छे पशु आवास की विशेषताएं। पहला है आवास जो होना चाहिए, आवास स्वच्छ, सूखा तथा हवादार होना चाहिए, पहला हो गया विशेषता। दूसरा है आवास इस तरह होना चाहिए कि पशुधनों को प्रतिकूल मौसम जैसे वर्षा, कड़ी धूप तथा अत्यधिक ठंड से सुरक्षा मिल सके। ठीक है, तो ये दो विशेषताएं हो गई। समझ में। सातवां प्रश्न देखिए, मुर्गियों में वायरस से होने वाले दो रोगों के हमें नाम लिखना है। तो पहला रोग है आप, तो आपको लिखना है ऐसे, मुर्गियों में वायरस से होने वाला पहला रोग रानीखेत और दूसरा है हैजा। रानीखेत देखिए वायरस से होता है और ये हैजा भी देखिए किससे होता है, ये वायरस। अगला प्रश्न देखिए आठवां, संकर नस्ल की दो गायों के नाम लिखना है, यानी हाइब्रिड नस्ल की दो गायों का हमें नाम बताना है। तो यहाँ पे देखिए संकर नस्ल की कुछ प्रजातियाँ निम्नलिखित हैं, तो हमें इन दोनों में से, तो हमें यहाँ पे सिर्फ दो ही बताना है। तो पहला आपको लिखना है करण स्विस और दूसरा करण। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर, बकरियों की दो प्रजातियों के हमें नाम लिखना है। तो दो प्रजातियां हैं, पहला जमुनापारी, दूसरा है सिरोही। अगला सवाल देखिए दस नंबर, उन्नत नस्ल की दो विदेशी प्रजातियों की मुर्गियों के हमें नाम लिखना है। तो विदेशी मुर्गियाँ देखिए जिसके मांस और अंडे ज़्यादा होते हैं, तो पहला हो गया आपको लिखना है वाइट लेगहॉर्न और दूसरा है रॉक ऑस्ट्रा। ग्यारह नंबर देखिए, मछलियों के अतिरिक्त किन्हीं दो जंतुओं के खाद्य भोजन के नाम हमें लिखना है जो जल से प्राप्त होते हैं, मछली को छोड़कर। एक जो है झींगा और महाजिगट और केकड़ा, ठीक है, ये खाद्य पदार्थ के तौर पे प्रयोग किया जाता है जो जल से प्राप्त किया जाता है।
बारह नंबर देखिए, मधुमक्खी से प्राप्त होने वाले दो उत्पादों के नाम लिखें, यानी मधुमक्खी से हमें दो कौन से प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं। तो मधुमक्खी से हमें प्राप्त होता है शहद या मधु, और दूसरा है मधु मोम, ये दो हो गए। अगला सवाल देखिए तेरह नंबर, मधुमक्खी के छत्ते में रहने वाली तीन प्रकार की जातियाँ कौन-कौन सी हैं जो छत्ते में रहती हैं? तो आपको ऐसे करना है, मधुमक्खी की छत्ते में रहने वाली सामान्यतः पहले में एक रानी मधुमक्खी, दूसरा कुछ नर मधुमक्खी या ड्रोन कहा जाता है, और तीसरा कार्यकर्ता या सेवक। ये तीन तरह के मधुमक्खी। नंबर देखिए, मधुमक्खी अपने भोजन के लिए फूलों से क्या लेती है?
चौदह रहते
तो फूलों से मधुमक्खियाँ परागकण तथा मकरंद यानी फूलों का रस एकत्र। इसके बाद पंद्रह नंबर देखिए, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पालतू पशुओं के संबंधित पक्षों का अध्ययन होता है क्या कहलाता है?
इकट्ठा
तो आपको लिखना है पशुपालन। क्या लिखना है? पशुपालन हो गया ये। इसके बाद देखिए सोलह नंबर, हमारे देश में एक गाय प्रतिवर्ष औसतन कितना दूध देती है? एक वर्ष में औसत दूध हमें बताना है। तो आइए करते हैं सर। तो हमारे देश में यानी भारत में एक गाय का औसतन करीब 200 केजी दूध प्रतिवर्ष होता है, ठीक है। लेकिन दूसरे देशों में ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड में 3500 केजी, ये काफ़ी ज़्यादा। प्रश्न देखिए सत्रह नंबर, हमारे देश में प्रति व्यक्ति भोजन के रूप में मांस की वार्षिक खपत कितनी है?
अगला है।
एक व्यक्ति एक साल में कितना खपत करता है मांस का भारत में? तो हमें यहाँ से करना है, हमारे देश में यानी भारत में प्रति व्यक्ति भोजन के रूप में मांस की वार्षिक खपत एक व्यक्ति द्वारा सिर्फ 131 ग्राम है, काफ़ी कम। इसके बाद अठारह नंबर देखिए, खरगोश के किस नस्ल से अच्छे किस्म के ऊन प्राप्त किए जाते हैं?
इसके
तो ऊन उत्पादन में अंगोरा किस्म के खरगोश के नस्ल से। इसके बाद देखिए उन्नीस नंबर, गाय बच्चे जनने के बाद जिस सीमित काल के लिए दूध देती है वह काल क्या कहलाता है?
इसके ठीक है।
तो वो काल कहलाता है दूध श्रवण काल। बीसवां देखिए, हरियाणा राज्य के जिस संस्थान में अधिक दूध देने वाली गायों की संकर नस्लें यानी हाइब्रिड नस्लें तैयार की जाती है, विकसित की गई है, उस संस्थान का हमें नाम बताना है, ठीक है। तो आइए करते हैं। तो वो संस्थान है एन डी आर आई यानी नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। इक्कीस नंबर देखिए, उच्च उत्पादन क्षमता वाली यानी दूध की ज़्यादा मात्रा में उत्पादन करने वाली भैंसें कौन सा है? मेहसाना तथा सुरती। सामान्यतः हमारे देश के किस राज्य में पाई जाती है? तो मेहसाना और सुरती जो है वो गुजरात राज्य में पाई जाती है। इसके बाद बाईस नंबर, पशुओं में कृत्रिम विधि से वीर्य को मादा के योनि में प्रविष्ट कराना क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कृत्रिम वीर्य सेचन, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। तेईस नंबर देखिए, उन्नत नस्ल के पशुओं के वीर्य का संग्रह स्टोर किए जाने वाले संस्थान क्या कहलाते हैं?
तो वो संस्थान देखिए वीर्य का संचयन, ठीक है, यानी कलेक्शन ऑफ सीमेन, तो वो संस्थान कहलाते हैं वीर्य बैंक, सीमेन बैंक आपको लिखना है वीर्य बैंक। इसके बाद देखिए चौबीस नंबर, पशुओं में परिरक्षित वीर्य को मादा की योनि में सुई से प्रविष्ट कराकर अंडे को निषेचित करने की विधि क्या कहलाती है? तो वो विधि कहलाती है कृत्रिम वीर्यसेचन। हमने अभी देखा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, ठीक है। इसमें क्या होता है, परीक्षित वीर्य यानी जो चयनित किया जाता है सीमन को, ठीक है, मादा की योनि में सुई द्वारा प्रविष्ट कराकर अंडे को निषेचित किया जाता है, फर्टिलाइज किया। पच्चीस नंबर देखिए, पशुधनों को दिए जाने वाले हरे चारे के किन्हीं दो किस्मों के नाम लिखें। तो हमने किया है इसका आंसर, आइए फिर से करते हैं। तो हरा चारा में आएगा नेपियर या हाथी घास, गिनी घास, ठीक है, और रोड्स घास तथा छब्बीस, पशुधनों में बैक्टीरिया से होने वाले दो रोगों के नाम लिखें। जो बैक्टीरिया से जो होते हैं, सूक्ष्म जीव से जो रोग होते हैं पशुओं में, हमें दो का नाम बताना है। तो बैक्टीरिया से यानी सूक्ष्म जीव से पहला रोग होता है क्षय रोग, ठीक है। इसमें क्या होता है, थन, आंत, फेफड़ा संक्रमित करता है और ये बुखार भी होता है। दूसरा होता है बैक्टीरिया से एंथ्रेक्स। पहला आपको क्षय रोग लिखना है, दूसरा एंथ्रेक्स लिखना है, ठीक है। इसमें शरीर फूल जाता है, बुखार आता है, दूध में कमी आती है। तो हमें तो ये सारे नहीं बताने हैं, बस हमें रोग के नाम ही लिखना है, पहला ये। दूसरा। सत्ताईस नंबर देखिए, आर्थिक लाभ के कुक्कुटों का पालन क्या कहलाता है? तो इसका आंसर काफ़ी सिंपल है, आर्थिक लाभ के लिए इनका पालन प्रजनन कहलाता है कुक्कुट पालन, ठीक है, पोल्ट्री फार्म कहा जाता है जिसे। अट्ठाईस नंबर देखिए, अधिक मांस के उत्पादन के उद्देश्य से मुर्गियों के कौन से नस्ल का सामान्यतः पालन किया जाता है? तो हमें यही लिखना है, राग आस्ट्रालाप, और दूसरा देखिए सेंसेक्स, और तीसरा है ब्लैक माइकोनाक। इसमें से बस आपको दो ही लिखने हैं। तो ये ज़्यादा अंडे देती हैं और अंडों ये ज़्यादा इनसे मांस उत्पादन होता है, अंडों का आकार भी बड़े होते हैं। ये विदेशी नस्ल की मुर्गियाँ कहलाती हैं। तो आपको ये लिखना है, हाइब्रिड वाली मुर्गियाँ जो होती हैं, संकर नस्ल की मुर्गियाँ, ज़्यादा उत्पादन वाली मुर्गियाँ हैं, I L S बिरासी, ठीक है, डबल एच दो सौ साठ और बी सतहत्तर, ठीक है। ये जो मुर्गियाँ होती हैं तीनों, इनसे ज़्यादा अंडे उत्पादन होता है। इसके बाद तीसरा देखिए, मुर्गियों के अतिरिक्त अंडे उत्पादन करने के लिए कुक्कुटों के कौन-कौन से प्रकार का पालन किया जाता है? ये कुक्कुटों में मुर्गी, बतख, टर्की और हंस आते हैं। तो मुर्गियों को छोड़कर बतख, टर्की और हंस, इनसे भी अंडे प्राप्त किए जा सकते हैं। तो आपको यही लिखना है, इन तीनों के नाम लिखना है। तो आपको लिखना है बतख, टर्की तथा हंस। इकतीस नंबर देखिए, हमारे देश में स्थित ऐसे दो स्थानों के नाम हमें बताना है जहां राष्ट्रीय कुक्कुट प्रजनन फार्म चलाए जा रहे हैं।
तो हमारे देश में राष्ट्रीय कुक्कुट प्रजनन फार्म चलाए जा रहे हैं। पहला हो गया राष्ट्रीय कुक्कुट प्रजनन फार्म भुवनेश्वर, दूसरा मुंबई, तीसरा सवाल देखिए बत्तीस नंबर, मुर्गी पालकों को कुछ लागत खर्च का करीब कितने प्रतिशत मुर्गियों की खुराक पर खर्च करना चाहिए? तो हमें यहाँ से करना है, मुर्गी पालकर आर्थिक लाभ उठाने के लिए कुल लागत का करीब सत्तर प्रतिशत मुर्गियों की खुराक पर खर्च करें। कितना? सत्तर प्रतिशत। तैंतीस नंबर देखिए सवाल क्या है। तैंतीस नंबर सवाल देखिए, कुक्कुटों को होने वाले एक संक्रामक रोग का हमें नाम बताना है। तो कुक्कुटों के सबसे खतरनाक भयंकर संक्रामक रोग कहलाता है रानीखेत। ये काफ़ी संक्रामक रोग है। इसमें क्या होता है कि उनका शरीर काफ़ी कमज़ोर पड़ जाता है, ठीक है, और ये वायरस के कारण होने वाला बीमारी है। चौंतीस नंबर देखिए, विज्ञान की वह शाखा जिसका संबंध मछली उद्योग से है क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है मत्स्य पालन, फिश फार्मिंग या पीसी कल्चर। ठीक है, समझ में आ गया आपको। पैंतीस नंबर देखिए, मत्स्यिकी के अंतर्गत मछलियों के अतिरिक्त पाले जाने वाले किन्हीं दो जंतुओं के नाम लिखना है। तो मछलियों के अतिरिक्त जो पाला जाता है झींगा, महाझिंगट। ठीक है, दो नाम लिखना है, पहला झींगा, दूसरा महाझिंगट, तीसरा केकड़ा भी लिख सकते हैं आप। छत्तीस नंबर देखिए, जलीय पौधों तथा जलीय जंतुओं का पालन करना क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है जलीय संवर्धन। ठीक है, इसके बाद सैंतीस नंबर देखिए, कुल मछली उत्पादन के क्षेत्र में भारत का पूरे विश्व में कौन सा स्थान है? तो पूरे विश्व में भारत का स्थान है मछली उत्पादन में सातवां स्थान है। अड़तीस नंबर देखिए, समुद्री मछलियों तथा कवचीय मछलियों का उत्पादन एवं संवर्धन किस कार्यक्रम के अंतर्गत किया जाता है? कार्यक्रम कहलाता है समुद्री मत्स्यिकी। ठीक है, उनचालीस नंबर देखिए, आर्थिक महत्व वाली किन्हीं दो प्रकार की समुद्री मछलियों के नाम हमें बताना है। तो ये सारे जितने नाम दिए गए हैं ये सभी आर्थिक महत्व वाली मछलियाँ हैं। ठीक है, इनसे ज़्यादा रुपया पैसा कमाया जाता है। पहला देखिए सार्डिन, दूसरा है एकिनोविस, तीसरा है सियर फिश और चौथा है टूना। ठीक है, ये सारी कौन सी फिशें कहलाती हैं? ये सारी आर्थिक महत्व वाली समुद्री मछलियाँ कहलाती हैं। चालीस नंबर देखिए, संवर्धित मोतियों का उत्पादन किस जंतु, चालीस नंबर देखिए, संवर्धित मोतियों का उत्पादन किस जलीय जंतु की सहायता से किया जाता है? आंसर लिखना है आयस्टर। ठीक है, इकतालीस नंबर देखिए, मछलियों की कई प्रजातियों का एक ही तालाब में एक ही समय किए जाने वाले संवर्धन क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है मिश्रित मछली संवर्धन। ठीक है, इसमें क्या कई प्रजातियों की मछलियों का संवर्धन एक ही तालाब में और एक ही समय किया जाता है। बयालीस नंबर देखिए, मछलियों में पिट्यूटरी हार्मोन की सुई लगाकर युग्मक प्राप्त करने की विधि क्या कहलाती है? तो वो विधि कहलाती है प्रेरित प्रजनन। ठीक है, इस सेशन का आखिरी सवाल देखिए तैंतालीस, मधुमक्खी पालन के लिए व्यवहार में आने वाले बक्से क्या कहलाते हैं?
तो वो कहलाती है मधुमक्खी पेटिका। ठीक है, तो समाप्त होता है आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ सारे सवाल आपको अच्छे से समझ में।